लोगसभा चुनाओं के मद्दान के दौरान बिलारी में पीठा सिंग अधिकारी के साथ हुई मारपीट की घटना को लेकर संयुक्त राज्य करमचारी आकरोशी दिखाई दिखाई दे रहा है इसी मांग को लेकर मंद्दलाईट को एक ग्यापन सौपा गया और ये कहा है आरोपीओ के खलाफ सक्से साथ कारवाही की जाए मुरादबार लोगसभा चुनाओं के मद्दान के दौरान पीठा सिंग अधिकारी के साथ मारपीट का मामला तूर पकरता जा रहा है बुद्वार को राजित करमचारी सहीवत परिशत ने मंद्दलाईट को एक ग्यापन सौपा है जिसमें मांग की गई है कि आरोपी के खलाफ सक्से साथ कारवाही की जाए लोकसभा चुनाओ के मद्दान के दौरान बिलारी में पीटा सिंग अधिकारी के साथ राजितिक पाटियों के कुछ सदस्थों ने मारपीट की जिसका वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल किया गया जिसके बाद सभी में हड़ कमप मज गया और सभी का ये कहना है कि आरो अभी कि विगया उसके साहने हमरे झुरूदा और एक मरदान हुआ अधिकारी जो अपने दाइटो घॉगा जो मार पट आइक की और मीपॉड कर रहा था हूँ कि उसी का विरोध करते हुए हम सरकार से भी मांग करेंगे कि ऐसे लोगों को चिनहित करकर उनके खिलाफ कार्रवाई करें और हमारे प्रदेश इस तर पर हमारी बात हो गई है हम यह चाहते हैं कि हमारे पीटहसी नदिकारी है जो एक सरकारी करमचारी है उसकी सुरक्षा भी ह बड़ रहा है कि वह अपना सब कुछ वापस ले ले और हम पूरा राज्य किरमचारी संहिक परिशद आदर्णिया हरी किशोर तिवारी जी के नेतरित्व में यहां पर एक है खट्टा हुआ है और उन्हीं के निर्देश पर हम लोग यहां पर आये हैं अगर हमारी यह नही पूरा शिक्षक संग उसका बहिशकार करेगा जुबैर नाम है उस बच्चे का पीटसीन अधिकारी है वो और यह बूत संख्या 231 है गन्ना समीती बिलारी कक संख्या 8 में पीटसीन अधिकारी के रूप में कर रहा था और उन्होंने इनको मारा है मतलब क्यों मार रहा गया अधिकारी है तो अपने घर चोड़कर जब जाता है तो अपने डियूटी का निर्वान अच्छे से डंग करने जाता है वो लेकिन उसको क्योंके वहां पर उसना आई काड यह जो भी कुछ उनका चेक किया उसके बाद में की पूरी एक तीम आई और पुलीस के सामने उसके साथ में बहुत रवाद रवेवार की अधियात में फायर कर रही है वहां पर तो क्योंके जानते ही नहीं कौन लोग थे वहां पर लेकिन पुलीस को अरेस्ट करना चाहिए था उसको